देश में खेलों की दिन भले ही अच्छे चल रहे हो लेकिन खिलाडियों की ग्रह दशा ठीक नहीं है इस बार रेप शादी का जहांसा देने और फिर प्रॉपर्टी हत्याने के संसनी खेज इलजाम लगे हैं राष्टियस्तर के टेबल टेनिस खिलाड़ी और अर्जुन एवाड़ी सौमेजीत घोशबर पीडित लड़की और उसके परिवार ने सौमेजीत के खिलाफ महिला थाने में फाई आर दर्ज कराई हैं अंदर राष्ट्रे टेबल टेनिस खिलाड़ी सौमेजीत घोश के खिलाब रेप और धोखाधड़ी के आरूप लगा रही है अठारह साल की एक लड़की लड़की ने 24 साल के सौमेजीत घोश के खिलाब शादी का जहांसा देने का भी आरूप लगाया है साथ ही लड़की का आरूप है कि सौमेजीत घोश ने शादी और पैसों के नाम पर उसकी जमीन भी हतिया ली और अब ये नैशनल स्टार धोके बाजी पर उतराया है पिडित लड़की के मताबिक वो और सौमेजीत साथ टेबल टेनिस खेलती थे दोनों की जान पहचान 2014 में दोस्ती और फिर प्यार में बदल गई तीन साल के रेलेशनशिप में सौमेजीत ने लड़की के साथ रेप किया बंदरा साल की उम्र में लड़की गर्ववती भी हो गई थी जिसके बाद सौमेजीत ने लड़की से शादी का वादा किया लगिन बाद में सौमेजीत और उसके परिवार ने लड़की का गर्वववात करवा दिया लड़की के बालिक होने पर स्वामेजीत घोष ने श्वादी की बात से इंकार कर दिया आपको बताते कि स्वामेजीत घोष पशिम मंगाल के सिलीगुडी के रहने वाले हैं स्वामेजीत घोष ऑलंपिक 2012 और रियो में 2016 में हुए ऑलंपिक्स में भारत की तरफ से खेल चुके हैं और स्वामेजीत घोष को टेबल टेनिस के खेल में बहतरीन योगदान के लिए अर्जिन अवार्ट से समानित भी किया जा चुका है लेकिन अभी ये नेशनल टेबल टेनिस स्टार रेप के अलजाम लगने के बाद मुश्किलों में है पिडित परिवार के आरोप के बाद इस मामले में 12.7 महिला थाने में आरोपे खिलाडी परेफायार दर्ज हो गई है अनुपा मिश्र एंडिया टीवी बारा साथ पचिमंगार